जार्खन प्रदूशन बोर्ड ने साहिब गंज में रेलवे पर बड़ी कारवाही करते हुए साहिब गंज के सभी पत्थर चिप्स रैक लोडिंग पॉइंट के ततकाल प्रभाव से कल से बंद रखने का आदेश जिला प्रशाशन को दिया दरअसल बंद करने के आलोग में जिला प्रशाशन ने रेलवे के स्थानी अधिकारियों को नर्देश देते हुए सभी रैक लोडिंग पॉइंट को बंद रखने का आदेश दी दिया जब तक रेलवे को सभी रैक लोडिंग पॉइंट के लिए जारखन प्रदूशन नियंतरन बोर्ड से CTO निर्गत नहीं हो जाता इस बात की जानगाई साहिब गंज डीसी राम निवास यादव ने आज पत्रकारों को दी डीसी राम निवास यादव ने बताया कि पिछले दिनों अपर मुखे सचेव फॉरेस्ट की अध्यक्षता में एक राजिस्तरीय टीम साहिब गंज का दौरा किया था जो जिले में हो रही माइनिंग, क्रशिंग और रैक लोडिंग पॉइंट का निरिक्शन किया इस कड़ी में टीम ने साहिब गंज माल गोदाम और मिर्जा चौकी से संचालित रेलवे के रैक लोडिंग पॉइंट का जायजा लिया टीम के जांच में दोनों स्थानों पर रेलवे के पास CTO नहीं पाया गया जिसके बाद ACS Forest ने रेलवे को NGT के सभी नियमों का पालन करते हुए अवगत कराने का निर्देश दिया था जिसके बाद आज़ुला प्रशाशन ने इसकी सूचना रेलवे को देते हुए रैक लोडिंग बंद करने का निर्देश दिया यह स्टेट पोलिशन गंट्र बोड की तरफ से आदेश आया है क्योंकि जो कमिटी आई थी उन्हों को देखा दो जिगह पर लोग गये थे साथ में जिमाल गोदाम में और मिर्जा चो की रेलिवे साइडिंग तो वहां पे रेलिवे के लोगों को पूछा गया कि इसका प्राता दर्बन न्यूस के लिए साहिब गंजारखन से अरविंद कुमार की रिपोर्ट